Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel Apna Vidyalaya. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले एक को बताएंगे class 10th Samajik Vigyan से रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक। जो छात्र अभी तक सामाजिक विज्ञान में कुछ नहीं पढ़े और वो अपने सामाजिक विज्ञान में पास होना चाहते हैं, तो ये वीडियो उन सभी छात्रों के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए, ये हमारा टॉपिक क्या है कि class 10th Samajik Vigyan में पास होना है तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें, आपको 70 में 70 पूरा नंबर मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए, हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताने वाले हैं क्वेश्चन और किस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए, आपको यहाँ पे ठीक है मात्र इन 30 प्रश्नों को तैयार कर लेना है, पढ़ लेना है, ठीक है। इससे बाहर 100% गारंटी है कि एक भी क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। सिर्फ आप लोग इस 30 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक को तैयार कर लीजिए, बोर्ड परीक्षा में पक्का यही आएगा, एकदम बिल्कुल छप चुका है, ठीक है। और 70 में 70 नंबर आपका बिल्कुल पक्का है। तो यहाँ पे देखिए, हम आप सभी को social science का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले class 10th का, ठीक है। अगर आप सभी को चाहिए कि बिना पढ़े social science में किस तरीके से पास होंगे, ठीक है, सामाजिक विज्ञान में, तो अगर आप लोग को इस trick की वीडियो चाहिए तो आप लोग इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि इस पर कम से कम 500 व्यूज़ आने चाहिए, ठीक है, और इस पर 100 लाइक आने चाहिए। अगर इतना हो गए तो हम आप सभी को सामाजिक विज्ञान में पास होने की trick की वीडियो अपलोड करेंगे, ठीक है। बिना कुछ पढ़े, अगर आपको लिखने भी नहीं आता है, पढ़ने भी नहीं आता, फिर भी आप लोग पास हो जाएंगे। हमारे पास ऐसी ऐसी बेहतरीन से बेहतरीन trick है, ठीक है। जैसा कि हमने अपना विद्यालय यूट्यूब चैनल पे, ठीक है, साइंस में पास होने की trick class 10th का बताए हैं। अगर आप लोग नहीं देखें तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर जाकर देख लीजिएगा और शेयर भी करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो यहाँ पे देखिए, हम आपको कुछ गारंटी के साथ यहाँ पे जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके board exam में ज़रूर आएंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आप सभी को वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पे ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना है। और हाँ, मेन सबसे बात है कि आप लोग शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। आप लोग देखिए शेयर नहीं करते हैं और लगते हैं कहने कि मैम नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो बनाइए और पास होने की trick का ही बनाइए, ठीक है, इन इन सब्जेक्टों का पास होने का trick बनाइए, और आप लोग शेयर नहीं करते तो इससे क्या हम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हैं, मेहनत करते हैं और व्यूज नहीं आता, जिससे कि थोड़ा बहुत डीमोटिवेट हो जाते हैं। इसलिए आप लोग शेयर ज़रूर किया करिए। तो यहाँ पे देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है कि फ्रांस की क्रांति के दो परिणाम बताइए, ठीक है। तो आपको इसको तैयार कर लेना है, आपके board exam में ज़रूर आएगा, बिल्कुल लिखित है, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे जर्मनी का एकीकरण कब और कैसे हुआ था, इसको भी आपको तैयार कर लेना है, क्योंकि देखिए हम एज ए टॉपर स्टूडेंट, ठीक है, हम एक टॉपर स्टूडेंट हैं, इसलिए आप सभी को जो भी हम बताएंगे वो बिल्कुल टॉपर की तरह बताएंगे। और आप लोग फर्जी कई यूट्यूबर के देखते होंगे वीडियो, लेकिन अब देखिए नेक्स्ट है कि 19वीं सदी में यूरोप में राष्ट्रवाद के विकास के लिए उत्तरदायित्व के चार प्रमुख कारणों का उल्लेख करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है। और उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सिर्फ आप लोग कुछ मत पढ़िए, सिर्फ इतना ही आप लोग पढ़ लीजिए। और भी आपको इंग्लिश में पास होने की trick चाहिए तो हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्यों चलाया, इस आंदोलन के क्या कार्यक्रम थे, उन्हें यह आंदोलन क्यों स्थगित करना पड़ा, ठीक है। महात्मा गांधी ने तीन प्रकार के जो आंदोलन है वो चलाए थे, ठीक है। तो यहाँ पे एक असहयोग आंदोलन भी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में लिखने के लिए आपके board exam में ऑलवेज आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए तीन आंदोलनों का वर्णन करना है, ठीक है। तो आपको देखिए जो हमने बताया ऊपर वही क्वेश्चन है। अब देखिए नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन है वो लगातार आपके board exam में आते हैं, कंटिन्यू आते हैं, ठीक है। तो इससे अच्छा आपको कहीं भी नहीं बताया जाएगा और जो भी हमारे क्वेश्चन है बिल्कुल गारंटेड क्वेश्चन है, ठीक है। आप लोग जो सरवन लेक्चरर से पढ़ते हो ना वो सब मेरे स्टूडेंट रह चुके हैं, इसलिए आप सभी को उन सभी पर विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि वो हमारे एक निम्न क्वालिटी के स्टूडेंट रह चुके हैं, जैसा कि हमारी कई सालों की एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उन्नीसवीं शताब्दी में भारत से विदेश में श्रमिकों को क्यों ले जाया गया, ठीक है। ये श्रमिक अधिकतर किस देश के थे, उन्हें किन किन शर्तों पर स्वदेश लौटने की छूट दी जाती थी, ठीक है। इसको भी तैयार कर लेना है। नेक्स्ट है प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध का आपको वर्णन याद कर लेना है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव और अजैव संसाधन क्या है, उदाहरण द्वारा आपको क्या करना है, लिखना है। नेक्स्ट है देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके board exam में कंटिन्यू आने वाला क्वेश्चन है, खादर और बांगर में अंतर, ठीक है। ये पर, एक प्रकार की मिट्टी होती है जो कि जलवायु बिगड़ने से ये होती है, ठीक है। नेक्स्ट है जलोढ़ मिट्टी की दो विशेषता, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल लिख दिए कि जरूर आएगा, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो आप लोग मुझे जिंदा जला देना, ठीक है। अगर आप लोग एग्जाम देकर हमारे इस चैनल पे ज़रूर विजिट कीजिएगा और किस तरीके से आपका एग्जाम गया है इसको आप लोग ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट है मृदा अपरदन क्या है, ठीक है। नेक्स्ट है मृदा संरक्षण क्यों आवश्यक है, दो कारण बताइए। मृदा को संरक्षण करना काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन है कि वनों के किन्हीं दो प्रत्यक्ष लाभों को बताइए, ठीक है। तो वन आपको किस तरीके से प्रत्यक्ष रूप से लाभ देते हैं तो आपको उसको लिखना है, जैसे लकड़ियाँ देते हैं, ठीक है, और आपको फल देते हैं, तो ये सब क्या प्रत्यक्ष रूप से लाभ दे रहे हैं, तो आपको इस तरीके से लिखना है, ठीक है। और भी देखिए आप लोग हमारे इस चैनल को ज़रूर जाकर इस पर विजिट कीजिएगा क्योंकि इस पर हिंदी के लगभग सौ वीडियो अपलोड है। अगर आप लोग उसकी तैयारी कर लेंगे तो आप लोग board exam में अच्छे मार्क्स ही नहीं बल्कि टॉप कर जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको है भारतीय वनों की प्रमुख विशेषता आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, और इनके लाभ भी। नेक्स्ट है बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से आप क्या समझते हैं, इसके उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। यहाँ पे देखिए बहुउद्देशीय मतलब जिस नदी का कई प्रकार से उद्देश्य है, यानी उसका कार्य है सिंचाई भी उससे हो जाती है, ठीक है, और उससे जो होते हैं पावर पंप, ठीक है, ये सब, और लाइट भी, ठीक है, लाइट भी इससे उत्पन्न किया जाता है। तो आप लोग इस तरीके से लिख सकते हैं। नेक्स्ट है टिहरी बांध परियोजना की स्थितियों पर महत्व और प्रकाश डालिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपको इसी में टिहरी बांध किस राज्य के किस नदी पे निर्मित है, टिहरी बांध, ठीक है। नेक्स्ट है हरित क्रांति किसे कहते हैं, भारत में हरित क्रांति की कोई दो लाभ बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है भारतीय कृषि के पिछड़ेपन की किन्हीं छह कारणों की विवेचना करना है, ठीक है। नेक्स्ट अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर आप सभी को इन सभी क्वेश्चनों का आंसर भी चाहिए तो कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। नेक्स्ट है भारत में लौह अयस्क के वितरण का उल्लेख कीजिए, ठीक है। हमारे चैनल पे काफ़ी trick के साथ सभी वीडियो अपलोड किए जाते हैं और सभी सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं, इसलिए आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इतने कम समय में आपके board exam की अच्छी तरीके से तैयारी नहीं हो पाएगी, तो आपको सिर्फ एक trick के सहारा ही लेना होगा, ठीक है। नेक्स्ट है सड़क परिवहन की तीन गुण बताइए। फिर उसके बाद नेक्स्ट है बहुसंख्यावाद क्या है, उस देश का नाम बताइए जिसमें इसके कारण शांति खोई है, ठीक है। नेक्स्ट है हित समूह से क्या तात्पर्य है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, ठीक है, संघवाद की चार विशेषता आपको लिखना है। नेक्स्ट है आपका विकेंद्रीकरण क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सामाजिक भेदभाव का आशय क्या है, इसके कारण तथा किसने समाप्त किया था, तो ये किसने समाप्त किया था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। अब देखिए नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लोकतंत्र, ठीक है, सांप्रदायिकता जातिवाद क्यों घातक है। नेक्स्ट है लोकतंत्र में सामाजिक परिणाम किसके अनुरूप चाहिए। नेक्स्ट आपका है सार्वजनिक वितरण प्रणाली के किन्हीं तीन महत्व, ठीक है, जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली होता है जैसे राशन नहीं मिलता वो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, ठीक है। नेक्स्ट है संगठित क्षेत्रक व असंगठित क्षेत्रक में आपको अंतर लिखना है, ठीक है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट है उपभोक्ता के अधिकारों की व्याख्या करना है। नेक्स्ट इकतीसवां क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग सिर्फ इसी क्वेश्चनों को तैयार कर लीजिए। आपके सामाजिक विज्ञान में अगर आप लोग अभी तक कुछ नहीं पढ़े तो सत्तर में सत्तर पूरा नंबर मिलेगा, ठीक है। आप लोग सिर्फ इस वीडियो को शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपको सामाजिक विज्ञान में बिना पढ़े pass hone ki trick चाहिए तो आप लोग हज़ारों कमेंट कीजिए, जिससे कि आपको वीडियो तुरंत प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। जितना आप लोग कमेंट करेंगे उतना ही जल्दी प्रोवाइड किए जाएंगे, ओके। अपना विद्यालय यूट्यूब चैनल पे क्लास ट्वेल्थ के ऑल सब्जेक्ट की स्टडी कराई जाती है और कई इंपॉर्टेंट board exam से रिलेटेड कई इंपॉर्टेंट trick भी बताए गए हैं। अगर आप अभी तक अपना विद्यालय यूट्यूब चैनल के कई वीडियो को नहीं देखे, trick वगैरह को नहीं देखे, तो प्लीज़ आप लोग हमारे अपना विद्यालय यूट्यूब चैनल पर एक बार विजिट जरूर करें, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thank you, all the very best, bye bye.